दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है Dr K K Pandey और आपका इस चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम आपसे एक मेंटल जनरल सिम्टम के बारे में बात करेंगे। वो सिम्टम है great aversion to be alone, मतलब वांट्स टू बी Solitude, यानी कि साथ चाहना। अकेले रहने से बिल्कुल तकलीफ़ होती है, बहुत परेशानी होती है, बिल्कुल रह नहीं सकता। मानसिक रूप से पेशेंट बहुत परेशान अगर हो, वो हमेशा किसी न किसी का साथ चाहे, अकेला रहना बिल्कुल बर्दाश्त न हो। तो आज हम इसी सिम्टम के बारे में बात करेंगे और इस सिम्टम से संबंधित मुख्य मुख्य जो दवाएं हैं उनके बारे में आपसे बात करेंगे। और इसके साथ साथ में ऐसी मेडिसिन जिसमें पेशेंट चाहता है अकेले रहना, तो उसमें कौन कौन सी मेडिसिन यूज़ की जाती है मेनली, तो दोस्तों इसके बारे में आपसे बात करेंगे। तो आइए दोस्तों इसके बारे में डिटेल में शुरू करते हैं और आपको ये दोनों टॉपिक बहुत अच्छे से समझ में आएगा आज। तो आइए शुरू करते हैं।
हेल्थ केयर के ऑथेंटिक जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएँ ताकि नया अपडेट आपको मिलता रहे।
दोस्तों ऐसी कंडीशन में जबकि कोई patient aversion to be alone, अकेले नहीं रहना चाहता, अकेले नहीं रह सकता, वहाँ पे मेनली चार मेडिसिन के बारे में बात करूँगा आपसे। पहली मेडिसिन है काली कार्ब, दूसरी मेडिसिन है आर्सेनिक एल्बम, तीसरी मेडिसिन है बिस्मथ और चौथी मेडिसिन है लाइकोपोडियम। दोस्तों ये चार मेडिसिन ऐसी हैं जिनके अंदर पेशेंट चाहता है कि किसी न किसी का साथ चाहता है, कभी भी अकेले रहने नहीं रहना चाहता है, अकेले रहना उसके लिए बहुत ही कष्टदायी होता है। तो वहाँ पे ये चार मेडिसिन बहुत उपयोग की जाती है दोस्तों। अब इन चार मेडिसिन को कैसे हम फाइंड आउट करेंगे कौन सी मेडिसिन देना है। जैसे हम पहली मेडिसिन के बारे में बात करें काली कार्ब। काली कार्ब का अगर पेशेंट होगा तो आप देखेंगे कि काली कार्ब की जो बेसिक सिम्टम है, दोस्तों एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा कि जब भी किसी एक सिम्टम के बारे में बातचीत की जाती है तो उसके जो बेसिक सिम्टम होते हैं वो सामने ज़रूर आते हैं और आपको जब भी उनको कंपेयर करना होता है तो बेसिक सिम्टम जो उसके होते हैं या जिसको हम जनरल सिम्टम्स बोलते हैं, उन सिम्टम के आधार पर उसको आप अलग कर सकते हैं। तो काली कार्ब की अगर बात करें तो काली कार्ब का पेशेंट जो मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है कि काली कार्ब का जो पेशेंट होता है वीक होता है, उसकी जो तकलीफ़ें होती है वो सुबह के समय बढ़ जाती हैं, चार से पाँच के बीच में या अर्ली मॉर्निंग के समय इसकी तकलीफ़ें बढ़ती हैं। सुबह उठने पेशेंट को वीकनेस ही महसूस होती है। तो ये जो बेसिक सिम्टम है ये आपको ज़रूर मिलेंगे। और फिर कोई भी बीमारी हो, एक ही हमेशा ध्यान रखिएगा, किसी भी बीमारी में अगर ये सिम्टम मिलता है, सुबह के समय उसकी तकलीफ़ें बढ़ी हुई होती हैं चार से पाँच के बीच में, वीकनेस हो, कमज़ोरी महसूस होती हो और पेशेंट हमेशा किसी न किसी का साथ चाहता हो, wants to be solitude, हमेशा किसी न किसी के साथ रहना चाहता है, वहाँ पे आप काली कार्ब को सोच सकते हैं दोस्तों, बहुत अच्छी मेडिसिन है। दूसरी मेडिसिन है आर्सेनिक एल्बम। आर्सेनिक एल्बम के जो बेसिक सिम्टम होते हैं, जनरल सिम्टम होते हैं, पेशेंट एंग्जाइटी होती है उसके अंदर में, उलझन बेचैनी उसके अंदर में होती है, मानसिक रूप से भी शारीरिक रूप से भी। प्यास होती है, थोड़ा थोड़ा पानी बार बार पीना चाहता है पेशेंट, बहुत ही साफ़ सुथरा रहना चाहता है, साफ़ सफाई बहुत ज़्यादा पसंद होती है आर्सेनिक के पेशेंट को। उसकी जो तकलीफ़ें होती हैं ज़्यादातर 12 से 1 बजे के बीच में दिन में और रात में बढ़ती हैं। तो ये कुछ ऐसे सिम्टम हैं दोस्तों जो कि आर्सेनिक एल्बम की तरफ आपको इंगित करते हैं। इसके साथ में पेशेंट हमेशा किसी न किसी का साथ चाहता हो, अकेले रहने से उसको तकलीफ़ महसूस होती है, वो अकेले नहीं रहना चाहता, अकेले रहना बिल्कुल उसको पसंद नहीं है, तो वहाँ पे आप आर्सेनिक एल्बम देते हैं तो बहुत अच्छा फ़ायदा मिलेगा किसी भी बीमारी में हो। ये हमेशा ध्यान रखिएगा, ये जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ ये किसी बीमारी के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, मैं कुछ जनरल सिम्टम के बारे में बात कर रहा हूँ, मेंटल जनरल की। अगर आपने इस सिम्टम को ध्यान रखा तो आप किसी भी बड़ी से बड़ी बीमारी को भी ठीक कर सकते हैं इससे, ठीक है। तीसरी मेडिसिन दोस्तों बिस्मथ। बिस्मथ का एक खास सिम्टम होता है कि वो पेशेंट हमेशा साथ चाहता, अकेले रहना उसको बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होता है। इसके साथ साथ में इसका जो ज़्यादातर उपयोग किया जाता है दोस्तों वो कई सारे सिम्टम है, उसमें एक बड़ा इंपॉर्टेंट सिम्टम होता है कि जब भी बिस्मथ का पेशेंट होता है वो वोमिट कर देता है वाटर को, यानी जब वो पानी अंदर लेता है, खाता है, पीता है कुछ भी, तो खाना तो अंदर रहता है लेकिन जो पानी होता है वो बाहर आ जाता है। ये एक बड़ा खास सिम्टम होता है बिस्मथ के केस में। साथ में उसको अकेले रहना पसंद नहीं होता, हमेशा साथ चाहता है दोस्तों। अब आपको मैंने एक सिम्टम बताया कि जब इंसान खाता है पीता है तो पानी ही वापस आता है, बाहर आता है, वोमिट हो जाता है, भोजन अंदर पड़ा रह जाता है। लेकिन अगर भोजन और पानी दोनों बाहर आए तो वहाँ पे दोस्तों आर्सेनिक एल्बम दिया जाता है, ठीक है। तो मेंटल दोनों का सेम है, लेकिन ये सिम्टम आपको कंपेयर करने में काम आएगा। इसके अलावा मैंने बात की आपसे लाइकोपोडियम के बारे में कि लाइकोपोडियम का जो पेशेंट होता है वो भी दोस्तों चाहता है कि हमेशा साथ चाहता, अकेले रहना पसंद नहीं है। अब लाइकोपोडियम के जो बेसिक सिम्टम होते हैं जिसके आधार पर इसको हम लोग फाइंड आउट करते हैं कि इसकी जो तकलीफ़ें होती हैं, इसका जो एग्रेवेशन टाइम होता है वो शाम को चार बजे से आठ बजे के बीच में होता है। पेशेंट मीठा बहुत पसंद करता है, पेशेंट को गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है, पेशेंट को गैस की तकलीफ़ें ज़्यादातर होती है और वो नीचे के साइड में, नीचे से गैस पास होती है तो उसको रिलीफ होता है। उसको जब नीचे पेट में दर्द हो सकता है या उस जो गैस की तकलीफ होती है वो नीचे के साइड में होती है। तो ये कुछ बेसिक सिम्टम होते हैं लाइकोपोडियम के, जिसके आधार पर साथ और साथ में ये चीज़ कि पेशेंट को हमेशा साथ चाहिए होता है, अकेला रहना पसंद नहीं है दोस्तों। तो इस सिम्टम पे आप लाइकोपोडियम को फाइंड आउट कर सकते हैं। अब हम दोस्तों बात करते हैं कि ऐसे पेशेंट जो कि साथ नहीं चाहते, वो हमेशा अकेले रहना चाहते हैं, वांट्स टू बी अलोन, ठीक है। ऐसे कौन कौन से सिम्टम हैं तो कई सारी मेडिसिन, देखिए मैं आपसे सिर्फ दो मेडिसिन के बारे में बातचीत करूँगा। पहली मेडिसिन है दोस्तों जो कि अकेले रहना पसंद करता है, इग्नेशिया, और दूसरा है नक्स वोमिका। इग्नेशिया का जो पेशेंट होता है वो हमेशा अकेले रहना पसंद करता है, नक्स वोमिका का पेशेंट हमेशा अकेले रहना पसंद करता है, किसी का साथ नहीं चाहता, उसको सबके साथ में रहने में दिक्कत महसूस होती है, उसको उलझन सी महसूस होती है। अब इन दोनों को कैसे हम अलग करेंगे, तो इग्नेशिया का जो पेशेंट होता है आप देखेंगे कि इसके अंदर कॉन्ट्रडिक्शंस पाए जाते हैं, मतलब कोई भी सिम्टम एक जनरल चीज़ पे अलग हो जाता है। जैसे इसको ऐसे समझते हैं कि जैसे जब कोई पेशेंट एक नॉर्मल कंडीशन में, नॉर्मल सिचुएशन में जो चीज़ करनी चाहिए वो ना करके उसका उल्टा करे। जैसे कहीं पे अगर दुख की बात हो रही हो वहाँ पे उसको हंसी छूट जाए, हंसी की बात पे उसको उदास हो जाए, ये कॉन्ट्राडिक्टरी चीज़ें हैं। किसी को अगर तकलीफ़ अगर है, कहीं पे दर्द है, तो वहाँ पे दबाने पे पेशेंट को आराम मिलता है, लेकिन तकलीफ़ें उसकी बढ़ जाती, मतलब उल्टी चीज़ें होनी शुरू हो जाए तो वहाँ पे इग्नेशिया को यूज़ किया जाता है। और ऐसे पेशेंट को जहाँ पे डिसअपॉइंटेड लव हो या कोई ऐसी चीज़ हो जो कि अचानक कोई बात दिल को लग जाए, कुछ ऐसी चीज़ें हो जाएं जो कि रिसेंटली हो, तो वहाँ पे भी इग्नेशिया का यूज़ किया जाता है दोस्तों। और नक्स वोमिका की बात करें तो नक्स वोमिका का जो पेशेंट होता है उसका कुछ बेसिक सिम्टम होते हैं, जनरल सिम्टम, जिसके आधार पर इसको हम फाइंड आउट करते हैं। पहला सिम्टम की मॉर्निंग एग्रेवेशन होता है, सुबह के समय इसकी तकलीफ़ें बढ़ जाती हैं। स्टूल एक बार में पास नहीं होता है, उसको बार बार जाना पड़ता है, उसको अर्जिंग होती है, बार बार एक बार जाता है तो उसको लगता है कि हाँ अब तो लग रहा है कि फिट है, कोई दिक्कत नहीं है, पेट साफ़ हो गया, लेकिन फिर कुछ खाता पीता है या थोड़ा सा चलता है, इधर उधर मूव करता है, थोड़ी देर के बाद उसको फिर से मैं हाजत महसूस हो जाती है। तो ये एक सिम्टम और बड़ा काम करता है। साथ में ऐसे पेशेंट जो होते हैं सेडेंट्री हैबिट्स इनकी होती है। सेडेंट्री हैबिट्स का मतलब ये है कि जो कि बड़े आराम तलब होते हैं, वहाँ पे नक्स वोमिका बहुत अच्छा काम करती है। तो दोस्तों नक्स वोमिका और इग्नेशिया ये दो मेडिसिन जहाँ पे पेशेंट को ये सिम्टम पाया जाए कि वो हमेशा अलग रहना पसंद करते हैं, सबके साथ में मिलजुल करके रहना या उनके साथ में बैठना, उनके साथ में आ, मतलब उनको कंपनी पसंद नहीं है, वो हमेशा अलग रहना पसंद करते हैं, तो वहाँ पे इन दोनों मेडिसिन को हम यूज़ करते हैं, बहुत अच्छे रिजल्ट्स आते हैं दोस्तों। तो दोस्तों आज हमने आपसे बात किया कि कैसे हम आ, ऐसे पेशेंट को जो कि हमेशा साथ चाहते हैं और ऐसे पेशेंट को कैसे हम फाइंड आउट करेंगे जहाँ पे हमेशा अलग रहना पसंद करते हैं, तो वहाँ पे हम कौन से मेडिसिन देंगे। तो मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि ये सारी बातें आपको समझ में आई होगी और जब भी आपको कोई ऐसा पेशेंट मिलता है जिसके अंदर ये सारी चीज़ें हों तो वहाँ पे आप इसका उपयोग करेंगे, बहुत अच्छे रिजल्ट्स आएंगे दोस्तों। तो आज की बात बस इतनी दोस्तों, फिर मिलते हैं एक और नई जानकारी के साथ में। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजिए ताकि भविष्य में आने वाली हर वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।